क्या हुआ जब श्री राम ने लक्षमन से रावन के आगे हाथ जोड कर दान मांगने को कहा। रावन का पुतला जलाना बुराई पर अच्छाई का प्रतीक माना जाता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ रावन, मेघनाद और कुम्भकरन का पुतला ही क्यों जलाया जाता है। ऐसे कई रावन से ज्यादा शक्तिशाली थे जैसे बहू रावन और अहि रावन जिसने श्री राम का अपहरन कर लिया और पाताल ले गया। तो जानते हैं पूरी मिस्त्री विस्तार से विजय दश्मी इस त्योहार को श्री राम के रावन पर जीत के कारण में मनाया जाता है। इसी दिन रावन उसके बेटे मेगनाद और उसके भाई कुम्भकरण का पुतला जलाते हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि आखिर सिर्फ र जानकारी के आधार पर आज हम आपको इस तथ्य के पीछे का रोमास से भरा सच बताने जा रहे हैं। रावन को लेकर धर्म ग्रंथों में यह वर्नन मिलता है कि रावन एक असुर होकर भी भगवान शिव का परम भक्त था, समस्त वेद, पुरानों और ग्रंथों का ज्यात था। कई मंत्र और प्रार्थना आज भोलेनात को प्रसंद करने के लिए कही जाती है। रावन से बड़ा शिव भक्त संसार में न तब हुआ था और नहीं उसके बाद कभी कोई अन्य हुआ। रावन ब्राहमन कुल से था और सभी नियमों का पालन करता। रावन का वध करना अन्य राक्षाओं के वध करने से कही अधिक कठिन था। जब रावन राज का वध हुआ तब भगवान श्री राम ने लक्षमन से हाथ जोड कर कुछ ज्यान मांगने को कहा था क्योंकि भगवान श्री राम जानते थे कि इससे बड़ा योध्धा भक्त और कुशर राजा उसे समय कोई नहीं रावन का वध इस संकेत को दर्शाता है कि सिर्फ सात्विक इच्छा से की गई पूजा और भक्ती ही फलती है सात्विक पूजा से ही भगवान का साथ मिलता है अगर कोई भगवान की बहुत पूजा करता है लेकिन बुरे कर्म भी करता है, गलत कर्म अपनाता है और दूसरों को दुख पहुचाता है, उसका नस्थ होना निस्चीत है कितनी भी पूजा कर ली जाएं, लेकिन विचार शुद्ध नहीं है, और सतकर्म से आपका कोई संबंध नहीं है, तो भगवान कभी भी आपका साथ नहीं देंगे, यह एक अटल सत्य है इस भाव को लोगों तक पहुचाने के लिए एक मात्र सिर्फ रावन और उसके कुल का पुतला ही जलाया जाता है, अन्य किसी राक्षस का नहीं एक सिर्फ रावन ही था, जिसने असुरों में भक्ती की परम सीमा को पार कर लिया था, जबकि अन्य राक्षसों ने तब किया परंतु भक्ती नहीं अपनाई साथियो रावण एक ऐसा शक्तिशाली इनसान था जिसने परम सक्ती को अपने द्वार का रक्षक बनाया था जी हा माता भी उसके लंका की पहरेदारी करती थी और उनकी आग्या के बिना कोई भी लंका में नहीं घूस सकता था ऐसा शक्तिशाली रावण था लेकिन उसके गलत कर्मों के कारण माता ने उसका साथ छोड़ दिया और हनुमान जी लंका में प्रवेश कर पाए थे नहीं तो हनुमान जी भी केवल बाहर ही थे क्योंकि माता की आग्या के बिना घर कोई भी नहीं जा सकता था दूसरी तरफ महादेव लंका के भीतर शिवलि श्री राम जी सच्चे मार्ग पर चलते थे इसी कारण आज हर घर भगवा हर घर राम विराजमान है और अयोध्या में तो भव्य मंदिर बन रहा है 22 तारीख को उसका उदगाटन भी है तो इसलिए एक मात्र सिर्फ रावन और उसके कुल का पुतला ही हिंदू धर्म में ज लाया जाता है